हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSC circle. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे UPPCS 2020 test series और ये ध्येय IAS की Test Series टेस्ट नंबर फाइव है, ठीक है। और ये हमारा देखो सामान्य विज्ञान, पारिस्थितिकी, पर्यावरण और समसामयिकी से संबंधित सारे प्रश्न इसमें इंक्लूड किए गए हैं। और ये हमारे अभी सेक्शनल टेस्ट चल रहे हैं, ध्येय IAS की जो Test Series चला रहे हैं। और ये संडे का पूरा कंपाइलेशन है, इसमें आपको 150 पूरे क्वेश्चन रहेंगे। और इसे मैं आपको आप लोगों के लिए केवल केवल रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से बना रहा हूँ, ताकि आप लोग अभी भी रिवीजन कर पाएँ और जब एग्ज़ाम हो तब भी आप इसका रिवीजन कर पाएँ, ठीक है, प्ले करके इसको। और अगर आपको इसका डिटेल में एनालिसिस देखना है तो इसे हमने छः पार्टों में डिवाइड कर रखा है। पच्चीस पच्चीस के क्वेश्चन हमारे डेली बेसिस पे आते रहते हैं, तो उसमें आप देख सकते हैं उसको जाके हमारे मतलब यूट्यूब के होम पेज पे जाएँ, वहाँ आपको सारे मिल जाएंगे। और मैंने प्लेलिस्ट भी बना रखी है, तो वहाँ आपको मिल जाएंगे पूरे क्वेश्चन, ठीक है। तो डेली वाले में देख लेना, डेली एनालिसिस वाले में, उसमें मैंने पूरे डिटेल में छः पार्टों में इसको डिवाइड कर रखा है। तो यहाँ और यहाँ मेरा ये पर्पज़ है कि आप लोग यहाँ रिवीजन तो करें ही, साथ में ये अपनी परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं कि हमने जितना अभी तक पढ़ा है तो हमको कितना क्वेश्चन आ रहा है। तो मेरे आंसर को बताने से पहले आप लोग एक बार उसको ट्राई मतलब उसको ट्राई करने की कोशिश करें कि अपने आप पहले उसका आंसर सेलेक्ट करने की कोशिश करें, ठीक है। और अपना स्कोर जितना भी आए, चाहे जितना भी आए, कम आए ज़्यादा आए, कोई दिक्कत नहीं, उसको आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें, ताकि ये पता चलेगा कि इसमें कितना आया है। फिर आगे वाला टेस्ट आएगा तो उससे ये पता चलेगा ना कि परफॉर्मेंस हमारी कितनी है, बढ़ रही है या घट रही है, कितना पढ़ने की ज़रूरत है, ये चीज़ें ध्यान देने की ज़रूरत होती है, ठीक है। और देखो गाइज, पढ़ना ही केवल इंपॉर्टेंट नहीं होगा, अगर टेस्ट सॉल्व आप नहीं करते हैं तो पढ़ने और टेस्ट सॉल्व करने के बीच का जो गैप होता है, तब जब एग्जाम में हम डायरेक्टली बैठते जाते हैं तो वहाँ बहुत ज़्यादा फिर हमें कन्फ्यूजन लगने लगते हैं चीज़ें। तो टेस्ट पढ़ाई के साथ साथ टेस्ट सॉल्व करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। चलते हैं तो फर्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि हृदय अपश्रव्य आवृत्ति पर कंपन करता है। बी है ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। सी है आणविक संचालन के द्वारा ऊष्मा का संचरण संवहन कहलाता है। पानी पर पड़ी हुई परखनली का चमकीला दिखाई देना प्रकाश के अपवर्तन का, का उदाहरण है। तो ये अपवर्तन का नहीं होता, ये परावर्तन मतलब पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण होता है जो परी होती है प्रकाश में, ठीक है, वो जो चमकीली दिखाई देती है। इसीलिए जब पूर्ण किसी सरफेस से प्रकाश का पूरी तरह से जब परावर्तित हो जाती कोई किरण है तो इसीलिए वो चमकीला दिखाई पड़ता है। तो ये गलत है और ये हमारे तीनों सही हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जल से भरे एक बीकर में एक सिक्का ऊपर उठा हुआ प्रतीत होता है, यह परिघटना प्रकाश की आ, किस गुण का कारण है? तो फर्स्ट है प्रकाश का व्यक्तिकरण, बी है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, सी है प्रकाश का अपवर्तन और डी है प्रकाश का दोहरा व्यवहार। तो ये अपवर्तन होता है, प्रकाश का अपवर्तन, इसीलिए वो मतलब उठा दिखाई देता है सिक्का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है एस्ट्रोमीटर, बी है क्रेस्कोग्राफ, सी है पेरिस्कोप, डी है एक्टिनोमीटर। तो इसका ऑप्शन जो है जो इसको पेरिस्कोप नहीं, एक्टिनोमीटर, एक्टिनोमीटर से इसको मापा जाता है, ठीक है। प्रकाश का सूर्य की किरणों की तीव्रता मापी जाती है एक्टिनोमीटर से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, जिन मिश्रित द्रव्यों के क्वथनांक में बहुत कम अंतर होता है उन्हें निम्नलिखित में से किस विधि से अलग किया जाता है? तो फर्स्ट है प्रभाजी आसवन द्वारा, बी है क्रिस्टलन, सी है वर्णलेखन, डी है आसवन। तो इसका ऑप्शन ए सही है, प्रभाजी आसवन द्वारा, जिसे पेट्रोल, डीजल और मिट्टी के तेल को अलग करना इस क्रिया के द्वारा होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसमें निम्नलिखित में से कौन एंटीडाययूरेटिक हार्मोन है इसके बारे में बताना है। तो फर्स्ट है वैसोप्रेसिन, ऑक्सीटोसिन, बी ऑप्शन है, सी है ए सी टी एच और डी है कार्टिसोन। तो इसका ऑप्शन ए है वेसीप्रोसिन, ये वक्र ग्रंथि से निकलता है जो शरीर को संतुलन प्रदान करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसमें केंद्रीय फसल शोध संस्थान कहाँ है स्थित है इसके बारे में पूछा गया है। तो फर्स्ट है पुणे, बी है हैदराबाद, सी है त्रिवेंद्रम और डी है कोलकाता। तो इसका ऑप्शन सी सही है, त्रिवेंद्रम केरल में स्थित है, विभिन्न प्रकार की फसलों की रिसर्च करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्लोरीन द्वारा किसी पदार्थ का विरंजनीकरण करने के पश्चात क्लोरीन के अधिक को समाप्त करने के लिए प्रयोग किया गया पदार्थ कहलाता है। मतलब जो ज़्यादा क्लोरीन हो जाती है उसको कम करने के लिए क्या किया जाता है, तो इसके लिए टिंचर, ए ऑप्शन, बी है कीटनाशी, सी है प्रतिक्लोर, डी है एंटीपायरेटिक। तो इसका ऑप्शन सी सही है, प्रतिक्लोर का प्रयोग किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सत्य कथन का चुनाव करें। तो फर्स्ट है शैवालों को पारिस्थितिक पारिस्थितिकी तंत्र के प्रथम पोषक स्तर पर रखा गया है। सेकेंड है जैव आवर्धन का सर्वाधिक दुष्प्रभाव द्वितीय उपभोक्ता पर पड़ता है, तो ये गलत है, द्वितीय पे नहीं पड़ता है, सर्वोच्च उपभोक्ता जो सर्वाहारी होते हैं उन पर पड़ता है जैव आवर्धन का सर्वाधिक दुष्प्रभाव, तो ये हमारा गलत हो गया। सही पूछा गया तो ए ऑप्शन हमारा सही हो गया, तो ए ऑप्शन ओनली वन सही है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर बताया। तो इसमें बताना है कि मैंग्रोव वन प्राकृतिक रक्षक कहे जाते हैं, आर है कि मैंग्रोव वन समुद्री तूफानों की प्रभाविता कम कर तटीय सुरक्षा प्रदान करते हैं, तो ये दोनों सही हैं और एक दूसरे की मतलब आर ए की व्याख्या भी करता है, तो ऑप्शन ए सही है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसमें कहा गया कि मिथेनोग्लोबो ग्लोबोनीमिया नामक रोग मुख्यतः होता है, तो किसमें होता है, बच्चों में होता है, वयस्कों में होता है, महिलाओं में होता है या वृद्धों में होता है। तो इसका ऑप्शन ए सही है, जो बच्चों में होता है और इसका दूसरा नाम इसे ब्लू बेबी सिंड्रोम के नाम से जानते हैं। इसे जो पेयजल में जब पानी की अधिकता हो, मतलब नाइट्रेट की अधिकता हो जाती है, उससे ये रोग होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्रिस्टलों की संरचना का अध्ययन करने हेतु प्रयोग में लाया जाता है सूक्ष्म तरंगों का, पराबैंगनी तरंगों का, एक्सरे किरणों का, गामा किरणों का। तो इसका ऑप्शन जो है सी सही है, एक्सरे किरणों का प्रयोग किया जाता है क्रिस्टलों की संरचना के अध्ययन में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो ध्वनि के स्रोत दिए गए हैं, तीव्रता दी है डेसिबल में, तो साधारण बातचीत तीस से साठ डेसिबल और बी है कि फुसफुसाहट पंद्रह से बीस, ये भी सही, और ट्रक मोटरसाइकिल की है तो नब्बे से पंचानवे डेसिबल, जेट विमान की है सौ से दो सौ पचास, तो ये सौ से दो सौ पचास नहीं होती है, ये एक सौ चालीस से एक सौ पचास होती है इसकी, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया, तो जेट विमानों की, और ये तीनों सही है हमारे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसमें कहा गया कि रमन प्रभाव का संबंध है केवल द्रवों के आर पार जाने वाली किरणों से, केवल प्रिज्मों के आर पार जाने वाली किरणों से, या सभी पारदर्शी पदार्थों से गुजरने वाली किरणों से, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये ऑप्शन डी सही है, सभी पदार्थ पारदर्शी माध्यमों से गुजरने वाली किरणों से रमन प्रभाव का संबंध है और इसमें इन्हें नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था उन्नीस सौ तीस में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मनुष्य में रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज की थी, तो option A William Harvey, B Paul Ehrlich और सी एडवर्ड जेनर, डी है ड्रेसर। तो इसका ऑप्शन ए सही है, विलियम हार्वे ने की थी जो है रुधिर परिसंचरण की खोज। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस एक से शारीरिक सतर्कता और ऊर्जा को बढ़ाने में मदद मिलती है? तो ए ऑप्शन है साइटोक्रोम, बी है हिस्टेमिन, सी है टायरोसिन और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन सी सही है, टायरोसिन से किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। कार्टोजेना जैव सुरक्षा प्रोटोकॉल कब प्रभावी हुआ? तो बीस सितंबर 2002 में, बी है कि ग्यारह सितंबर 2003 में, सी है ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी में, सी है डी है कि बाईस जून उन्नीस सौ नवासी उन्यासी में। तो इसका ऑप्शन बी सही है, ग्यारह सितंबर 2003 में जो है कार्टिजोना जैव सुरक्षा प्रोटोकॉल प्रभावी हुआ था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, इसके बारे में बताना है। तो गहन पारिस्थितिकी, तो आर्नी आर्नी जनीस पारिस्थितिकी तंत्र, टांसले पारिस्थितिकी, जी टेलर और पारिस्थितिकी नीचे ग्रीनल। तो इसका जो ये जी टेलर है ये नहीं है, ऑप्शन सी इसका सही नहीं है, क्योंकि जो ये थे ये अर्नेस्ट हैकल ने इन्होंने पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा दी थी ना कि जी टेलर ने। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है ये बताना है। तो वन के जी वन के जीव संख्या का पिरामिड उल्टा होता है, प्रकाश संश्लेषण की दर लगभग तीस से पैंतीस सेंटीग्रेड पर अधिकतम होती है। तो इसके बारे में आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो हमारा जो ऑप्शन है इसका सी, यानी दोनों सही हैं हमारे, क्योंकि जो वनों का जीवन पिरामिड होता है वह उल्टा होता है और प्रकाश संश्लेषण की दर तीस से पैंतीस सेंटीग्रेड पर सबसे अधिकतम होती है। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इसमें कहा गया किसी पारिस्थितिकी तंत्र में एक निश्चित समय में अजीवी पदार्थों की उपस्थिति मात्रा कहलाती है। पारिस्थितिकी छाप, बी है जैवभार, सी है सकल प्राथमिक उत्पादकता, डी है खांडी खड़ी व्यवस्था। तो इसका ऑप्शन डी सही है, खड़ी व्यवस्था। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित धातुओं में से कौन सी एक शीतल जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है? तो कैल्शियम ए ऑप्शन, बी है पोटेशियम, सी है मैग्नीशियम, डी है सोडियम। तो जो मैग्नीशियम है ये नहीं करती, ऑप्शन सी सही है इसका, शीतल जल के साथ अभिक्रिया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सा वायरस चेचक का उत्तरदायी नहीं है? रूबीओला, मतलब कौन सा उत्तरदायी है चेचक का उत्तरदायी वायरस है? तो रूबीओला, बी है वेरीओला, सी है वेरीसेला और डी है मिक्सो। तो ऑप्शन डी सही है, वेरीओला होता है। और चेचक की जो टीके की बात करें तो एडवर्ड जेनर ने इसका बनाया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें निम्नलिखित में के द्वारा ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना दी गई थी। तो सी सी पार्क द्वारा, बी ऑप्शन है जेसप कुरियर द्वारा, सी है जोसेफ फोरियर द्वारा, डी है एल जबलर द्वारा। तो इसका ऑप्शन सी से है जोसेफ फोरियर द्वारा संकल्पना दी गई थी ग्रीन हाउस की उन्नीस सौ चौबीस में, नहीं अठारह सौ चौबीस में। तो इसका नेक्स्ट है कि ओंडोलॉजी निम्नलिखित में से किस एक के लिए अध्ययन से संबंधित है? तो फर्स्ट है अति सूक्ष्म जीवों का अध्ययन, बी है अंग विज्ञान का अध्ययन, सी है पेशियों का अध्ययन, डी है दंत विज्ञान संबंधी अध्ययन। तो ऑप्शन डी सही है, ओंडोलॉजी का जो है दंत विज्ञान संबंधी अध्ययन किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। दिन में ध्वनि का केवल दिन का दिन में ध्वनि केवल ध्वनि के पास के क्षेत्रों में सुनाई देती है, जबकि रात के में दूर दूर तक सुनाई देती है। ध्वनि के इस किस गुण को दर्शाता है कि मतलब ऐसा क्यों होता है कि रात में ज़्यादा दूर तक सुनाई देती है, दिन में कम दूर तक सुनाई देती है? तो ये फर्स्ट है परावर्तक, बी है अपवर्तन, सी है व्यतिकरण और डी है विवर्तन। तो इसका ऑप्शन बी सही है, ये अपवर्तन के कारण होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चंद्रमा पर लोलक घड़ी ले जाने पर उसका आवर्तकाल क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, घट जाएगा, अपवर्तित रहेगा, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन ए सही है, ये बढ़ जाएगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ जी का मान कम है, एक बटा छः। प्रकाश द्वारा निम्नलिखित में से निर्वात में एक वर्ष में चली गई दूरी है, तो one point four nine five into ten की पावर एलेवन मीटर, बी है three point zero eight into ten की पावर सिक्सटीन मीटर, सी है three point zero into ten की पावर एटीन मीटर, डी है nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर। तो डी ऑप्शन सही है इसका। प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है तरंग के समान, कण के समान, या फिर तरंग कण के समान, या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन सी सही है, ये तरंग और कण के समान, जो ये प्रकाश की विकिरण की प्रकृति होती है तो ये दोनों के समान होती है, तरंग और कण के समान होती है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एप्सम का औद्योगिक नाम है, तो मैग्नीशियम सल्फेट का औद्योगिक नाम है, या फिर फेरस सल्फेट है, लेड ऑक्साइड है, या पर, लेड पर ऑक्साइड है। तो इसका ऑप्शन ए सही है, मैग्नीशियम सल्फेट को ही जो है एप्सम का, इसको एप्सम बोला जाता है और इसका M G S O four इसका रासायनिक सूत्र होता है और इसी को इंग्लिश सॉल्ट भी बोलते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है कि पानी की घरेलू आपूर्ति है तो आर्सेनिक तत्व की अधिकतम अनुमानित मात्रा कितनी होनी चाहिए? तो फर्स्ट है zero point zero zero five P P M, zero point zero five zero P P M, और सी ऑप्शन है कि zero point five zero zero P P M, D है five point five zero zero P P M. तो इसका ऑप्शन बी सही है, zero point zero five zero P P M होनी चाहिए, ठीक है। सूची एक और सूची दो से मिलान करना है। तो एक्रोलॉजी का बात करें तो ये घुन का अध्ययन किया जाता है इसमें। साइटोलॉजी की बात करें तो इसमें जो है ब्लू व्हेल और डॉल्फिन का अध्ययन किया जाता है। और जियोपोनिक्स की बात करें तो इसमें एग्रीकल्चर का किया जाता है। इक्थियोलॉजी में की बात करें तो ये मछलियों का किया जाता है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, ऑप्शन सी सही हो गया हमारा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि नकली शराब पीते पीने से हुई त्रासदी से जो सक्रिय एजेंट इस त्रासदी का कारण होता है वह है, तो methyl alcohol, B ethyl alcohol, C amyl alcohol, D benzyl alcohol. तो इसका ऑप्शन ए सही है, मेथिल अल्कोहल होता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। जब यूरेनियम का नाभिक न्यूट्रॉन के साथ बमबारी करता है, यह लगभग समान द्रव्यमानों के दो हिस्सों में टूट जाता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका ऑप्शन है ए विकिरण, संलयन, विखंडन, उत्सर्जन। तो इसका ऑप्शन सी सही है, विखंडन। ये नाभिक एक नाभिक दो बराबर नाभिकों में टूट जाता है और इसमें भारी मात्रा में ऊर्जा निकलती है। ये हाइड्रोजन बम का जो सिद्धांत इसी पे काम करता है। हाइड्रो जो परमाणु बम होता है वो इसी के सिद्धांत पर काम करता है, विखंडन के सिद्धांत पर। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा है एक कोयला खनन करने में मुश्किल है? तो ए ऑप्शन है एंथ्रेसाइट, बी है बिटुमिनस, सी है लिग्नाइट, डी है पीट। तो इसका ऑप्शन ए सही है, ये एंथ्रेसाइट होता है, ये सबसे गहराई में मिलता है और सबसे पुराना कोयला होता है, इसमें सबसे ज़्यादा कार्बन की मात्रा होती है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सी रासायनिक अपक्षय प्रक्रिया नहीं है? तो कार्बोनेशन, अपपरण, ऑक्सीकरण, विलयन। तो इसमें जो अपपरण है ये जो है रासायनिक क्रिया नहीं है ये, और ये तीनों रासायनिक क्रिया, ऑक्सीकरण, कार्बोनेशन, विलयन। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। लीन बॉडी मास है मांसपेशियां, हड्डियां और शरीर के अन्य गैर वसा ऊतक, शरीर के फैटी ऊतक या शरीर का कुल वजन, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन ए सही है, मांसपेशियां, हड्डियां और शरीर के अन्य गैर वसा ऊतक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सा स्वच्छ ईंधन का उदाहरण है? तो ए ऑप्शन कोक, बी है प्रोपेन, सी है पेट्रोल, डी है मोम। तो इसका ऑप्शन बी सही है, प्रोपेन जो है ये स्वच्छ ईंधन का होता है उदाहरण, क्योंकि इसमें ब्यूटेन और प्रोपेन का जो मिश्रण होता है वो एलपीजी गैस में होता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। निम्नलिखित में से कौन एक एंटी फ्रीजिंग के रूप में प्रयोग किया जाता है? Isopropyl alcohol, methyl alcohol, acetone और फॉर्मेल्डिहाइड। तो इसका ऑप्शन बी सही है, मिथाइल अल्कोहल जो है इसे एंटीफ्रीज के रूप में प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कार्बनिक अम्ल कौन सा है? तो इसके बारे में बताना है कौन सा कार्बनिक अम्ल है। तो फर्स्ट है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, बी है नाइट्रिक अम्ल, सी है एसिटिक अम्ल, डी है सल्फ्यूरिक अम्ल। तो इसका ऑप्शन सी सही है, एसिटिक अम्ल, क्योंकि इसमें कार्बन की मात्रा होती है और इनमें किसी में कार्बन की मात्रा नहीं होती। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दंतवल्क निम्नलिखित में से एक कैल्शियम यौगिक का बना होता है, तो कैल्शियम कार्बोनेट का, कैल्शियम सल्फेट का, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, कैल्शियम फास्फेट का। तो इसका इसका ऑप्शन डी सही है, कैल्शियम फास्फेट का बना होता है दंतवल्क, और ये शरीर का सबसे कठोर जो है तत्व होता है, अवयव होता है। ठीक है, मानव शरीर का सबसे कठोर अवयव होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन एक जैव निम्नीकरण प्रदूषक है? तो प्लास्टिक है, तापीय ऊर्जा से निकलने वाली गैस है, कांच है, एल्युमिनियम है। तो इसका बी ऑप्शन सही है, तापीय प्रदूषण से निकलने वाली जो ऊष्मा होती है उसे ही जैव निम्नीकरण प्रदूषण बोलते हैं, क्योंकि ये अपने आप मतलब जो प्राकृ जो प्रदूषण प्रकृति अपने आप उनको अपघटित कर लेता है उसी को बोलते हैं जैव निम्नीकरण। ठीक है, के लिए अलग से कोई एफर्ट नहीं करना पड़ता। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है। वायुमंडल में उपस्थित कार्बन जब समुद्री मैंग्रोव और आर्द्र पानी पर, पर पारितंत्रों की वनस्पतियों के माध्यम से अवशोषित कर लिया जाता है तो इन पारितंत्रों में उपस्थित कार्बन कहलाता है। तो green carbon, A option B है ब्लैक, सी है ऑरेंज, डी है ब्लू कार्बन। तो इसका ऑप्शन डी सही है, ब्लू कार्बन कहते हैं इसको। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें कहा गया है निम्न कथन पर विचार कीजिए, कूट की सहायता से उत्तर देना। फर्स्ट ए है कि द्रवित पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक मीथेन होता है। ठीक है, बी है मीथेन को सीधे प्रयोग में लाया जा सकता है, तो ये तो बिल्कुल सही है क्योंकि मीथेन को सीधे सीधे प्रयोग में लाया जा सकता है, क्योंकि जो गोबर गैस होती है देखो उसे खाना बनाने के लिए सीधे डायरेक्टली पाइप जो है गैस चूल्हे से कनेक्ट कर दी जाती है। लेकिन जो द्रवित पेट्रोलियम का बात करें तो इसमें एलपीजी ये होता है, तो एलपीजी में ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है, ना कि मीथेन का। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो इसका इसका ऑप्शन की बात करें तो ए गलत हो गया, सी आर सही है, तो डी ऑप्शन इसका सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से किस एक खाद्य परिरक्षक का प्रयोग मृदु पेय में किया जाता है? तो एपोक्साइड का, बी सोडियम मेटाबाइसल्फाइड का, सी है सोडियम बेंजोएट का, डी है सर्बिया सर्बिल का अम्ल का। तो इसका ऑप्शन डी सही है, सी सही है, सोडियम बेंजोएट का इसका प्रयोग किया जाता है जो खाद्य परिरक्षक होते हैं उनके लिए। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो साइट्रिक अम्ल अंगूर, एसिटिक अम्ल सिरका, टार्टरिक अम्ल इमली और फार्मिक अम्ल चींटी। तो इसका ए ऑप्शन सम्मिलित नहीं है क्योंकि जो साइट्रिक अम्ल होता है ये नींबू वर्गीय या खट्टे फलों में पाया जाता है और ये जो अंगूर की बात करें इसमें टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से किस एक को प्लास्टिक विस्फोटक के नाम से जाना जाता है? तो T N T, T N G, R D X या डायनामाइट। तो इसका ऑप्शन सी सही है, डायना आर डी एक्स जो होता है इसे ही प्लास्टिक प्रोड्यूसर के नाम से जाना जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ध्वनि की गति निर्भर करती है माध्यम के घनत्व और आवृत्ति पर। बी ऑप्शन है माध्यम के घनत्व एवं प्रत्यावस्था पर, सी है केवल माध्यम की प्रत्यावस्था पर, डी है केवल माध्यम की आवृत्ति पर। तो इसका ऑप्शन बी सही है, माध्यम के घनत्व एवं प्रत्यावस्था दोनों पर निर्भर करती है ध्वनि की गति। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित तरंगों को उनके बढ़ते तरंगदैर्घ्य के रूप में व्यक्त करने में कौन सा विकल्प सही है? तो अवरक्त किरण है, रेडियो तरंगे, पराबैंगनी तरंगे, बी है एक्स किरण, गामा किरण, दृश्य प्रकाश, तो और एक्स किरण, सी ऑप्शन है एक्स किरण, पराबैंगनी, दृश्य प्रकाश, डी है रेडियो तरंगे, दृश्य प्रकाश और गामा किरण। तो इसका ऑप्शन सी सही है, एक्स किरण है, पराबैंगनी और दृश्य प्रकाश। और सबसे कम तरंग दैर्घ्य की बात करें तो गामा किरणों की होती है, ठीक है, गामा किरणों की तरंग दैर्घ्य सबसे कम होती है और सबसे ज़्यादा रेडियो तरंगों की होती है, ठीक है, ये देख सकते हैं। इसको मैंने पूरे डिटेल में उसमें हमारे जो 25 क्वेश्चन आते हैं उसमें डिटेल में डिस्कस किया, वहाँ से देख लीजिए, पूरा कॉन्सेप्ट हमने क्लियर कर दिया है वहाँ पे। यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करना मुझे सही नहीं लगता आप लोगों के यहाँ टाइम वेस्ट करना पड़ेगा, तो इसीलिए हमने इसमें ज़्यादा डिटेल में हम नहीं कर रहे हैं, इसमें केवल रिवीजन के लिए ही बना रहे हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जल के अंदर पड़ी हुई मछली का वास्तविक गहराई से कुछ ऊपर उठा दिखाई पड़ना किस घटना का से संबंधित है? तो ए ऑप्शन है पूर्ण आंतरिक परावर्तन का, बी है कि व्यतिकरण का, सी है विवर्तन का, डी है अपवर्तन का। तो ऑप्शन डी सही है, जो अपवर्तन होता है इसी के कारण जो है मछली ऊपर उठी दिखाई देती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन एक द्वितीय सेल का उदाहरण है? तो वोल्टी cell, emergency light, Daniell cell, शुष्क सेल। तो इसका बी ऑप्शन सही, जो इमरजेंसी लाइट की सेल होती है, जिसे जो रिचार्जेबल सेल होते हैं ना, उनके बारे में बात करें वो द्वितीय सेल कहलाते हैं, और ये तीनों जो हैं ये प्राथमिक सेल हैं, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। केशिका नली में कोई द्रव किस सीमा तक चढ़ेगा या निर्भर करता है केशिका नली के घर्षण पर, त्रिज्या पर, बनावट पर, स्थूलता पर। तो इसका बी ऑप्शन सही है, त्रिज्या पर निर्भर करता है, क्योंकि जैसे ये जैसे बीकर है तुम्हारा, बीकर में पानी भरा हुआ है और इसमें जब कोई केशिका नली लगाई जाती है तो जितनी चौड़ी होती है उतनी ही कम ऊंचाई तक उसका पानी जाएगा, अगर जितनी ही पतली होगी वो उसकी ज़्यादा उतनी ही ज़्यादा ऊंचाई तक पानी चढ़ जाएगा। तो ये हमारा है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर बताए। फर्स्ट है कि यदि कोई व्यक्ति झूला झूलते समय खड़ा हो जाए तो उसका आवर्तकाल घट जाता है, खड़े होने पर उसके गुरुत्व केंद्र ऊपर उठ जाता है और उसका प्रभावी लंबाई बढ़ जाती, तो नहीं, ये घट जाती है ना कि बढ़ जाती है। तो ठीक है, तो इसका ऑप्शन सी हो गया, ए सही है, आर गलत है। ठीक है, चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें मानव शरीर का सामान्य ताप होता है तो सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड, सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड या फिर फ़ारेनहाइट या तीन सौ दस डिग्री केल्विन, दो सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन। तो इसका ऑप्शन सी सही है, तीन सौ दस डिग्री केल्विन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, उबलते जल की अपेक्षा भाप से जलने पर अधिक कष्ट होता है क्योंकि, फर्स्ट है कि देख लेते हैं क्यों होता है, जल की अपेक्षा भाप में गुप्त ऊष्मा का मान अधिक होता है, जल की अपेक्षा भाप में गुप्त ऊष्मा का मान कम होता है, भाप का क्वथनांक जल की अपेक्षा अधिक होता है, भाप का क्वथनांक जल की अपेक्षा कम होता है। तो इसका ए ऑप्शन सही है, जो जल की अपेक्षा भाप की गुप्त ऊष्मा का मान अधिक होता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, सूची एक को सूची दो से मिलान करने, इसमें आविष्कार दिए गए हुए हैं और वैज्ञानिक दिए हैं किसने किए, तो मेघनाथ साहा ने तापित आयनन की की है, सत्येंद्रनाथ बोस ने क्वांटम क्वांटम सांख्यिकी की खोज की है, और जगदीश चंद्र बसु की बात करें तो अतिलघु रेडियो तरंगों की बात करते हैं, और जहांगीर होमी भाभा इन्होंने कास्मिक विकिरण के सोपानिक क्रम की खोज की है। तो इसका दो एक चार तीन, तो दो एक चार तीन हमारा बी ऑप्शन सही हो गया। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निकट दृष्टि दोष के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सत्य ये बताना है। इसमें वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के सामने बनता है, मतलब रेटिना से पहले ही बन जाता है। इसके निवारण के लिए उपयुक्त फोकस दूरी उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो नहीं नहीं नहीं, नहीं उत्तल लेंस का करेंगे तब तो और नज़दीक बन जाएगा, क्योंकि उत्तल लेंस तो कम कर देता है, तो उसको फैलाना है ना हमको प्रकाश को, तो जब जब रेटिना पे बनेगा तो अच्छे से जो है दूर की भी चीज़ें दिखाई देंगी। तो हमारा ये अवतल लेंस इसके लिए होता है ना कि उत्तल लेंस। तो इसमें सही पूछा गया है कौन सा सही है, तो ए ऑप्शन इसका सही हो गया। ठीक है, और इसमें दूर निकट दृष्टि में क्या होता है कि निकट की वस्तुएं तो दिखाई देती हैं लेकिन दूर की नहीं दिखाई देती, इसीलिए जो अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में, इसमें कहा गया है कि ताप ताप बढ़ने पर चालक पदार्थों का विद्युत प्रतिरोध बढ़ जाता है, विद्युत चालकता घट जाती, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं, तो ये बी इसी ऑप्शन सही है, ये दोनों होते हैं। ठीक है, निम्नलिखित कथनों पर कौन सा असत्य है ये बताना है। तो फर्स्ट है तांबा मुक्त एवं संयुक्त दोनों अवस्थाओं में मिलता है, तारों में उत्पन्न ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय विखंडन है, टेफ्लॉन का सामान्य नाम पॉली पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन है, निकिल कैडमियम बैटरियों का उपयोग कैलकुलेटर में किया जाता है। तो ये बी ऑप्शन नहीं चाहिए, क्योंकि जो तारों का जो नाभिकीय ऊर्जा का स्रोत होता है वो नाभिकीय संलयन होता है, ना कि विखंडन। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन प्रतिस्कंदन विषों के प्रति विष प्रतिकारक के रूप में, मतलब एंटीडोट के रूप में यूज होता है। तो फर्स्ट है कि विटामिन ए, सी है, बी है, विटामिन सी, सी है विटामिन ई और डी ऑप्शन है विटामिन के। तो इसका ऑप्शन डी सही है, विटामिन के। इसका नाम फिलोक्विनोन है, ठीक है। चलते हैं इसमें कहा गया है कि सही सुमेलित करना है। तो फर्स्ट है क्लोरमफेनिकॉल प्रतिजैविक औषधि है, बोनाड्रिल प्रतिहिस्टामिन है और एस्पर्टम कृत्रिम मधुरक है। ऑप्शन डी सभी, तो इसमें तीनों सही हैं, ये मतलब डी ऑप्शन इसका सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि बेकेलाइट के बारे में पूछा गया है कि इसके बारे में कौन सा सही है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि यह एक थर्मोप्लास्टिक है, यह फिनोल और फॉर्मेल्डिहाइड के संघनन से बनता है। तो ये थर्मोप्लास्टिक नहीं, ये थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होते हैं, बेकेलाइट से जो बनते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, और ये जो फिनोल और फॉर्मेल्डिहाइड के संघनन से बनता है। तो इसका जो सही पूछा गया तो बी ऑप्शन सही, ए गलत है इसका, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक बेमेल है, मतलब पदार्थ दिए गए हैं उनका उपयोग किस रूप में होता है इसके बारे में बताना है। तो एलिथ्रिन मच्छर भगाने हेतु सक्रिय रसायन है, रोडेंटिसाइड कीट नियंत्रण है, एल्युमिनियम सल्फेट अग्निरोधक कपड़ा है, पायरेक्स कांच पराबैंगनी किरणों का विच्छेदन है। तो ये गलत है क्योंकि जो ये क्रुक्स कांच का काम होता है ना कि पायरेक्स कांच का, ठीक है। तो डी ऑप्शन हमारा सही हो गया और ये तीनों सुमेलित हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर देना है। तो फर्स्ट है पादप वसाओं को पचाना आसान होता है, अधिकांश पादप वसाएँ संतृप्त होती हैं, तो ये गलत है। अधिकांश पादप वसाएँ जो होती हैं वो संतृप्त होती हैं, ना कि असंतृप्त होती हैं, ना कि संतृप्त, ठीक है। और ये पादप वसाएँ जैसे तेल होते हैं हमारे, उन्हीं को पादप वसाएँ बोलते हैं। और जो जंतुओं से वसाएँ मिलती है वो संतृप्त वसाएँ होती हैं। तो हमारा ये आर गलत हो गया, ए सही हो गया, तो ऑप्शन सी सही है, ए सही है, आर गलत है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। इसमें कहा गया है नेफ्रॉन, वक्र के चारों ओर, तो ये नेफ्रॉन होता है उस उत्सर्जन की इकाई होता है। एपिथेलियम की बात करें तो ये आंत के अंदर की परत होती है। पेरिटोनियम की बात करें तो ये वक्रों के चारों ओर जो झिल्ली पाई जाती है ना, जो किडनी के चारों ओर, वो होती है। और यूरोक्रोम होता है मूत्र का पीला रंग। तो तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, हमारा डी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा एक गाल्जी काय का प्रमुख कार्य है? तो फर्स्ट है विभिन्न पदार्थों का स्रावण करना, कोशिका द्रव्यों केंद्रक द्रव्यों के बीच संबंध स्थापित करना, सी है प्रोटीन संश्लेषण करना, डी है कोशिका में विभिन्न पदार्थों का पाचन करना। तो इसका ऑप्शन ए सही है, विभिन्न पदार्थों का स्रावण करना, मतलब एंजाइमों का, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर देता है। लाइकेन वायु प्रदूषण के अच्छे सूचक होते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड के सूक्ष्म मात्राओं का भी इनकी वृद्धि पर दुष्प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो ये ए और आर दोनों सही हैं और ये ए आर की व्याख्या भी करता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि mercuric chloride calomen, lead oxide corrosive sublimate और mercuric chloride litharge, mercuric sulphide हवाई हवाई वाइट लेड। तो इसका ए ऑप्शन सुमेलित है क्योंकि मर्क्यूरिक क्लोराइड कोलोमन होता है, लेकिन लेड ऑक्साइड की बात करें तो ये लिथार्ज होता है और मर्क्यूरिक क्लोराइड जो मर्क्यूरिक क्लोराइड होता है वो कोरोसिक सब्लिमेंट होता है। और ये ये होता है वाइट लेड, इसे जो है बेसिक लेड कार्बोनेट को जो है वाइट लेड बोलते हैं, ठीक है। तो ये तीनों गलत हैं, ये मिलान करने हैं, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही है, इसमें सही सुमेलित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम के संबंध में निम्नलिखित में से कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि इसका, इस अधिनियम को 1972 के स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस को लागू करने हेतु पास किया गया था। यह कानून स्वैच्छिक है, इसके तहत दंड का प्रावधान नहीं है। तो नहीं नहीं, ये दंड का प्रावधान इसमें किया गया है, ठीक है। तो सेकेंड हमारा गलत है, फर्स्ट सही है। तो क्या पूछा गया है, सही पूछा गया है कौन सा है, तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही हो गया, ए, ए ऑप्शन केवल एक, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कौन सा बायोम सबसे कम जैव विविधता तथा जैवभार वाला बायोम होता है? तो फर्स्ट है टुंड्रा, बी है टैगा, सी है रूम, रूम सागरी बायोम, स्टेपी घास बायोम। तो ऑप्शन ए सही है, टुंड्रा में जो है सबसे कम जैव विविधता पाई जाती है और जैवभार पाया जाता है। और सबसे ज़्यादा जैव विविधता की बात करें तो विषुवती जो बायोम होता है उसमें पाया जाता है, विषुवत रेखी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित अम्लों में से कौन सा एक पोटेशियम लवण के रूप में वनस्पतियों में पाया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है साइट्रिक अम्ल, बी है ऑक्सैलिक, सी है पायरोग्लिशियस अम्ल और डी है टार्टरिक। तो इसका ऑप्शन बी सही है, जो ऑक्सैलिक अम्ल होता है इसी में पोटेशियम लवण पाया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इस हार्मोन्स को एप्रीनेफ्रिन भी कहा जाता है या हृदय स्पंदन की दर को बढ़ाता है। तो उपयुक्त में से कौन हार्मोन्स के संबंध में बताया गया है? फर्स्ट है सोमेस्टी सोमेस्टेटिन, सी है एड्रीनेलिन और सी है सिलेक्सिन, डी है एस्ट्रोजन। तो इसका ऑप्शन बी सही है, जो एड्रीनेलिन है इसी के बारे में कहा गया है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें इसमें कहा गया है कि एक सिक्सटी सेवेंटी वन क्वेश्चन में निम्नलिखित एंजाइमों में से कौन सा स्टार्च को जल अपघटक या ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है? तो ए ऑप्शन है प्रोटीन्स, बी है एनहाइड्रेट, सी है इन्वर्टेज, डी है एमाइलेज। तो ऑप्शन डी सही है, एमाइलेज के बारे में कहा गया है ये। निम्नलिखित कथनों में से विचार कीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर बताएं। तो फर्स्ट है मानव शरीर में यकृत वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यकृत वसा पाचन एंजाइम उत्पन्न करता है। तो नहीं नहीं नहीं, ये वसा पाचन एंजाइम नहीं करता, ये जो पित्त पित्ताशय होता है वो वसा पाचन एंजाइम जो पित्त रस होता है वही वसा का पाचन करता है, जिसे बिलिरुबिन बोलते हैं, ठीक है। तो इसका ए ये आर गलत हो गया, ए सही है, तो ए सही है, आर गलत है, ऑप्शन सी इसका सही है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें हमारे शरीर में हमारे शरीर में त्वचा की सतह के नीचे वसा किसके विरुद्ध अवरोधक का कार्य करती है? तो ऑप्शन ए है शरीर की से ऊष्मा की हानि, बी है शरीर के अनिवार्य द्रवों से क्षति, शरीर के लवण की क्षति, पर्यावरण से हानिकारक सूक्ष्म जीवों के प्रवेश से। तो इसका ऑप्शन ए सही है, शरीर से ऊष्मा की हानि को रोकती है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मनुष्य में होने वाले जीवाणु जनित रोगों का सही समूह बताना है। तो फर्स्ट है तपेदिक हर्पीज मेनिंजाइटिस, बी है पीलिया तपेदिक हर्पीज, सी है प्लेग हर्पीज मेनिंजाइटिस, सी है तपेदिक मेनिंजाइटिस निमोनिया। तो इसका डी ऑप्शन सही है, तपेदिक मेनिंजाइटिस और निमोनिया ये तीनों जीवाणु से होते हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, तांबा, जिंक, क्रोमियम, निकिल। तो बता कहा गया है कि स्टेनलेस स्टील बनाने में किस तत्व का उपयोग किया जाता है? तो इसमें जो क्रोमियम और निकिल ये दोनों का यूज किया जाता है, तीन और चार। ठीक है, और जिंक और तांबा से पीतल बनता है। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित युग्मों पर कौन बेमेल है ये बताना है। तो फर्स्ट है पपीता, करिका, जेंथिम, हल्दी है जेंथोफिल, चुकंदर है विटामिन, सेब है कैरोटीन। तो ये गलत है क्योंकि जो कैरोटीन ये सेब में नहीं पाया जाता है, सेब में एंथ्रोसाइनिन पाया जाता है। ठीक है, एंथ्रोसाइनिन पिगमेंट। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर बताइए। तो फास्फोरस पी थर्टी टू का प्रयोग ल्यूकेमिया उपचार में किया जाता है। रक्त प्रवाह की गति मापने है तो रेडियो सोडियम का प्रयोग किया जाता है। तो कौन सा सही है? तो दोनों ही हमारे सही हैं स्टेटमेंट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाइड्रोफोबिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है विचार कीजिए। तो इसमें पानी से डर लगता है, यह रेबीज का पुराना नाम है। इसका मुख्य कारक एक विषाणु है जो केंद्रीय नाड़ी तंत्र को प्रभावित करता है। तो तीनों स्टेटमेंट ही हमारे सही हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मानव शरीर के मूत्र में एल्ब्यूमिन आना प्रमुख संकेत है। यकृत के फेल हो जाने से, वक्र के फेल हो जाने से या हृदय के फेल हो जाने से, डी प्लीहा के फेल हो जाने से। तो बी ऑप्शन सही है, वक्र यानी किडनी के फेल्योर से होता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित कथनों में से किस एक यौगिक को मिरबेन का तेल भी कहा जाता है? फी फर्स्ट है नाइट्रोबेंजीन, बेंजीन, एनिलीन या फिर फिनॉल। तो ए ऑप्शन सही है, जो नाइट्रोबेंजीन होता है, टी एन बी ट्राई नाइट्रोबेंजीन, ये एक विस्फोटक के रूप में इसको प्रयोग किया जाता है इस तेल को बनाने में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए। तो लैक्टिको लैक् फर्स्ट है कि लैक्टोबैसिलस, तो लैक्टोबैसिलस ये दही बनाने में, तो सी थ्री हो जाएगा इसका। राइजोबियम नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए होता है और ईस्ट अल्कोहल उत्पादन में, और एजोस्पिरिलम जो होता है ये साइट्रिक अम्ल के उत्पादन में होता है। ठीक है, एजोस्पिरिलम। तो ये हमारा हो गया तीन चार दो एक, तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, डी ऑप्शन, डी ऑप्शन सही है हमारा। ठीक है, इसे रोक के आप लोग देख लेना, दोनों में है तो सही मिलान नहीं कर पाए हम। ठीक है, तो ये ऑप्शन सही है, आप देख लेना वहाँ, मतलब पेन से मिलान नहीं कर पाए, बाकी और कोई डाउट नहीं है। ठीक है, उसमें निश्चिंत रहिए।
फर्स्ट है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है, तो रोग दिए गए हैं और उनसे संबंधित दिए गए हैं कि कौन से उससे प्रभावित होते हैं अंग। तो पीलिया यकृत प्रभावित होता है इससे, पोलियो से तंत्रिका तंत्र ये भी सही है, हर्पीज से त्वचा और रोहा रोहा जो है नेत्र से संबंधित है, ठीक है। तो हमारा एक दो चार तीन, एक दो चार तीन बी ऑप्शन हमारा सही हो गया, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित हार्मोनों में से किस एक के अतिस्रावण से हाइपोग्लाइसीमिया नामक रोग हो जाता है? तो ग्लूकोगान, सोमेस्टीस्टीन, इंसुलिन, रिलैक्सिन। तो इसका ऑप्शन सी सही है। जो इंसुलिन होता है ये हाइपोग्लाइसीमिया मतलब ज़्यादा जब स्रावित होता है तो हाइपोग्लाइसीमिया हो जाता है। इससे क्या होता है कि जो ब्लड में शुगर की मात्रा होती है वो कम रह जाती है, जो जितनी होनी चाहिए उससे कम रह जाती है। ये टाइप वन का डायबिटीज़ होता है। और टाइप टू में क्या होता है कि इंसुलिन की मात्रा उसमें बहुत कम या होती मतलब स्रावित नहीं होती है, तो उससे जो है ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। तो वो टाइप टू का होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है। विटामिन के कार्यों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। फर्स्ट है उपापचयी क्रियाओं में आवश्यक सहकारी है। विटामिन शरीर में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा के भंजन में सहायक है, मतलब उसको तोड़ता है, और शरीर में विभिन्न विशिष्ट प्रयोजनों के लिए संयोजन के रूप में इसका कोई विशेष योगदान नहीं है, तो योगदान नहीं, तो ये गलत है। क्यों नहीं योगदान है ये, मतलब बहुत इसको शरीर को रोग प्रतिरक्षी बनाते हैं, मतलब रोगों के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान करते हैं, ठीक है। ये तो ये बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, तो ये हमारा गलत हो गया। और एक और दो सही हैं तो देख लेते हैं। तो हमारा असत्य पूछा गया है तो थर्ड वाला हमारा गलत है, तो ऑप्शन सी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया निम्नलिखित में से एक भोजन जनित विष है, तो इसके बारे में tetanus toxic, B है बॉटलिज्म टॉक्सिक, सी है कॉलरा टॉक्सिक, डी है डिप्थीरिया टॉक्सिक। तो ऑप्शन जो ये बी सही है, ये बॉटलिज्म टॉक्सिक है, जो भोजन जनित विष होता है। ज्योति तीव्रता का मात्रक है तो मोल है, कैंडेला है, केल्विन है, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो बी ऑप्शन सही है, कैंडेला है। मोल जो है पदार्थ की मात्रा का होता है, ये केल्विन ताप का होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर बताना है। तो इसमें जल के साबुन के घोल के बुलबुले बड़े बनते हैं, जल में साबुन घोलने पर उसका पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है, नहीं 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 बढ़ जाएगा तो बुलबुले कैसे बड़े बनेंगे, तो घट जाता है, उसका पृष्ठ तनाव घट जाता है तभी ये बुलबुले बड़े बनते हैं। तो ए सही है, आर गलत है, तो हमारा सी ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें धोने के सोडे का रासायनिक नाम पूछा है, तो option A N A O H, N two C O T three, C है N A H C O three और सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, तो इसका बी ऑप्शन सही है, N A two C O three का जो है ये इसी को धोने सोडे का कहते हैं, ये कास्टिक सोडा का है, ये सोडियम बाइकार्बोनेट खाने का सोडा का है, ठीक है। निम्नलिखित में विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर नहीं विचार करना है कि मतलब दिए गए हैं। इसमें कहा गया है कि इथेफान, कैल्शियम कार्बाइड और एथिलीन, ठीक, एल्ट्राजीन। तो किसके बारे में बताया गया कि हाँ, फलों को पकाने में सहायता के लिए, तो ये एल्ट्राजीन इसमें नहीं प्रयोग होता है। फलों को पकाने में इथिलीन इथे और इथेफान और कार्बन कैल्शियम कार्बाइड ये तीनों प्रयोग होते हैं। तो ऑप्शन सी हमारा सही हो गया, एक दो तीन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र है, मतलब रिलैक्स एक्शन का, तो प्रामस्तिष्क, अनुमस्तिष्क या कोशिका रज्जु या फिर तंत्रिका तंत्र। तो इसका ऑप्शन सी सही है, कोशिका रज्जु मतलब स्पाइनल कॉर्ड में होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। एक व्यक्ति एक व्यक्ति एक से दूसरे व्यक्ति तक रोगों को संचरित करने वाले जीव को कहते हैं वेक्टर, हाइब्रिड, क्लोन, फ्रेगमेंट। तो ऑप्शन ए सही है, वेक्टर कहते हैं उसको। निम्नलिखित में से कौन सा एक पारिस्थितिकी तंत्र के संदर्भ में सही नहीं है? तो फर्स्ट है यह प्राकृतिक संसाधन तंत्र है, इसके अपनी स्वयं की उत्पादकता होती है। जैवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह चक्रीय होता है, सभी कथन सत्य हैं। तो ये गलत है। ये जो जैवमंडल में जो पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का चक्र होता है ये एक दिशी होता है, ना कि चक्रीय होता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन सही इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नीलगिरी तहर के नाम से प्रसिद्ध मेघ बकरियां पाई जाती हैं पेरियार आरक्षित वन क्षेत्र में, इरावली, इरावीकुलम राष्ट्रीय पार्क, शांत घाटी, इनमें से कोई नहीं। तो बी ऑप्शन सही, इरावीकुलम राष्ट्रीय पार्क में ये केरल में स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से विचार करना है कि भीतरकनिका ब्राह्मणी एवं बैतरणी नदी के संगम पर स्थित है। आई यू सी एन संयुक्त राष्ट्र का एक अभिन्न अंग है, तो ये गलत, अभिन्न अंग नहीं है, ये उसका संयुक्त राष्ट्र में आई यू सी एन का पर्यवेक्षक का दर्जा प्राप्त है, ठीक है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर ग्लैड स्विट्जरलैंड में है। तो असत्य पूछा है तो इसका सेकेंड वाला गलत हो गया, फर्स्ट सही है, तो इसका ऑप्शन बी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अमनगढ़ टाइगर रिजर्व क्षेत्र के स्थित है, तो फर्स्ट है पीलीभीत, बिजनौर, बहराइच, इटावा। तो बी ऑप्शन सही है, बिजनौर में है अमनगढ़ टाइगर रिजर्व। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन से जीव में रक्त नहीं होता है किंतु वे सांस लेते हैं? ए ऑप्शन है हाइड्रा, तिलचट्टा, केचुआ, मछली। तो इसका ऑप्शन ए सही है, हाइड्रा में होता है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य ये बताना है। तो माइकोप्लाज्मा सबसे छोटा जीव है जो स्वयं विकास एवं प्रजनन में असमर्थ है। मेढक एक कोल्ड ब्लड जंतु है। तो ये दोनों सही हैं, असत्य पूछा है तो ऑप्शन डी सही हो गया इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। निम्नलिखित में से कौन एक वर्णांधता के संदर्भ में गलत है? तो वर्णांधता के संदर्भ में गलत पूछा गया है, तो इसका ऑप्शन है या एक वंशानुगत रोग है, इसे डॉल्टनिज्म भी कहा जाता है। यह रोग एवं प्रतिरोध, यह रोग एवं स्त्रियों में पाया जाता है, इनमें से कोई नहीं। तो ये गलत है, ये स्त्रियों में नहीं पाया जाता है, ये पुरुषों में होता है, स्त्रियां केवल इसकी वाहक होती हैं। तो ऑप्शन सी सही है इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। साधारण मानव में गुणसूत्र होते हैं, तो कितने ऑप्शन ए छत्तीस, छियालीस, छप्पन या तेईस। तो बी ऑप्शन सही है, इसमें छियालीस होते हैं। जंपिंग जीन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था बार बार मैकलांट ने या फिर जे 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 जी मेंडल ने, सी ऑप्शन है चार्ल्स डार्विन ने या फिर एफ बी मॉरिसन ने। तो इसका ऑप्शन ए सही है।
बारबरा मैकलिंट ने किया था, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है कि वाष्पीकरण की दर बढ़ती है, तो फर्स्ट है पृष्ठीय क्षेत्रफल में वृद्धि होने से, आर्द्रता में वृद्धि होने से, पवन चाल में कमी होने से, तापमान में आ, कमी होने से। तो इसका ए ऑप्शन सही है, पृष्ठीय क्षेत्रफल में वृद्धि होने से वाष्पीकरण की दर में वृद्धि होती है। चलते नेक्स्ट में, प्रकाश सजावट एवं विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस है। ए ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, सी है अमोनिया, बी है अमोनिया, सी है आर्गन और डी है नियान। तो इसका डी ऑप्शन सही है, नियान का यूज किया जाता है इसमें, ठीक है। चलते नेक्स्ट में, यदि दो समतल दर्पण तीस डिग्री कोण पर झुके हों तो उनके मध्य रखी वस्तु के बने प्रतिबिंब को प्रतिबिंबों की संख्या होगी, तो पाँच है, ग्यारह है, दो है, अनंत है। तो इसका बी ऑप्शन सही है, ग्यारह होती है। ये तीन सौ साठ डिग्री इंटू थीटा कोण माइनस वन से निकाला जाता है। इसको आप उसमें देख लीजिए, मैंने ट्वेंटी फाइव जो क्वेश्चन डिटेल में दिए हैं उसमें पूरा डिटेल में इसमें हमने पूरा सॉल्व करके दिखाया, आप वहाँ से देख लीजिए, ठीक है। यहाँ टाइम वेस्ट करने का आपका कोई मतलब नहीं, यहाँ मैं केवल और केवल आप लोगों का रिवीजन करवा रहा हूँ बस, ठीक है। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, कूट के माध्यम से सही उत्तर की पहचान करना है। तो फर्स्ट है सिटी स्कैन, एक्सरे किरणें, दूरसंचार, माइक्रोवेव तरंगें और टीवी प्रसारण, रेडियो तरंगें। तो ये तीनों हमारे सुमेलित हैं, ठीक है। तो इसका डी ऑप्शन सही है। चलते नेक्स्ट पे, निम्नलिखित मिश्र धातुओं में किसमें तांबे की अधिकतम मात्रा होती है? A option German silver, B है कांसा, सी है गन मेटल और डी है पीतल। तो इसका बी ऑप्शन सही है, जो कांसा में होती है इसमें अट्ठासी परसेंट जो है तांबे की मात्रा होती है, और लेकिन अगर गन मेटल की बात करें तो इसमें पचासी परसेंट होती है, ठीक है। चलते नेक्स्ट में, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर बताएं। तो फर्स्ट है लार में एमाइलेज और लाइसोजाइम नामक दो एंजाइम पाए जाते हैं। सेकेंड है एमाइलेज स्टार को स्टार्च को शर्करा में तोड़ता है, जबकि लाइसोजाइम भोजन में उपस्थित जीवाणुओं को नष्ट करता है। तो ये दोनों स्टेटमेंट आर ए और आर दोनों सही है, लेकिन एक दूसरे की व्याख्या नहीं करते हैं। तो ए ऑप्शन मतलब बी ऑप्शन इसका सही है। चलते नेक्स्ट पे, निम्नलिखित में से किस खनिज की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है? तो ए ऑप्शन है मैग्नीशियम, बी है लोहा, सी है जस्ता और डी है सीसा। तो बी ऑप्शन सही है, ये लोहा की कमी से होता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में, पानी को शुद्ध करने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाला रासायनिक तरीका निम्नलिखित में से कौन है? तो शीत निष्क्रियता ए ऑप्शन, बी है उत्खनन, सी है क्लोरीनीकरण और डी है अनाइट्री अनाई अनाइट्रीकरण। तो इसका सी ऑप्शन सही है, जो क्लोनीकरण है क्लोरीनीकरण है, इसी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में, प्लास्टर ऑफ पेरिस निम्नलिखित में से किसका एक उत्पाद है? मैग्नीशियम का, एल्युमिनियम का, कैल्शियम का, सोडियम का। तो सी ऑप्शन सही है, इसका कैल्शियम का उत्पाद है प्लास्टर ऑफ पेरिस। चलते नेक्स्ट में, रामसर कन्वेंशन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ओजोन क्षरण से, मरुस्थलीकरण से, आर्द्र भूमियों से या ग्रीन हाउस गैस से। तो ये सी ऑप्शन सही है, आर्द्र भूमियों से संबंधित है Ramsar convention. UNCD United Nation combat of desertification निम्नलिखित में से इसके बारे में बताना है कौन सही है। तो यह मरुस्थलीकरण को रोकने में स्थानीय लोगों की भागीदारी को प्रोत्साहित करने हेतु ऊर्ध्वगामी उपागम के लिए प्रतिबद्ध है। नेक्स्ट है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानबे में हुई थी। तो इसके दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसका सही हो गया। इसका आ, अभी जो है इसका जो समिट हुई थी इस बार की, तो इंडिया में देखने को मिली थी, ठीक है, इसलिए इस बार ये न्यूज़ में है, देख लेना इसको, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। निम्नलिखित निम्नलिखित से किस एक वायु प्रदूषण का सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है, मतलब वायु प्रदूषण का सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है किस पर, मतलब बताना है। तो फर्स्ट है अमरबेल, बी है फर्न, सी है मनी प्लांट, डी है लाइकेन। तो ये डी ऑप्शन सही है, लाइकेन पर सर्वाधिक जो है वायु प्रदूषण का प्रभाव पड़ता है। चलते नेक्स्ट में, निम्नलिखित में से कौन एक जैव उपचार की स्वस्थानीय पद्धति नहीं है? तो ए ऑप्शन है बायोपाइल्स, बी है बायो वेंटिंग, सी है बायो स्टिमुलेशन और डी है जैव छिड़काव। तो इसका ए ऑप्शन सही है, ये बायोपाइल्स जो है स्वस्थानीय नहीं होती है और ये तीनों जो है स्वस्थानीय होती है, मतलब इंसिटू होती है, ठीक है। और ये बायोपाइल्स एक्सिटू है। चलते नेक्स्ट में, निम्नलिखित में से किसके द्वारा होने वाली बीमारियों के उपचार हेतु सल्फा औषधि का प्रयोग किया जाता है, मतलब सल्फा ड्रग का यूज किया जाता है। फर्स्ट है जीवाणुओं के लिए, बी है विषाणुओं के लिए, सी है प्रोटोजोआ के लिए, डी है विटामिन के लिए। तो ए ऑप्शन सही है, जीवाणुओं के लिए यूज की जाती है सल्फा ड्रग। चलते नेक्स्ट में, निम्नलिखित में से कौन एक जल जनित बीमारी नहीं है ये बताना है। तो हैजा ए हो गया, बी हो गया, पीलिया, सी है मलेरिया, डी है टाइफाइड। तो सी ऑप्शन सही है, जो मलेरिया होता है ये प्रोटोजोआ से होता है और ये जो हैजा, पीलिया, टाइफाइड ये तीनों जल जनित बीमारी जल से होती हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में, समुद्र में जल का घनत्व बढ़ता है लवणता की कमी से, बी ऑप्शन है लवणता की वृद्धि से, सी ऑप्शन है लवणता गहराई में वृद्धि से, डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो बी ऑप्शन सही है, लवणता की वृद्धि से जो है जल का घनत्व बढ़ता है। चलते हैं नेक्स्ट में, निम्नलिखित जलवायु सम्मेलनों में किस एक में हरित जलवायु कोष स्थापित करने का निर्णय लिया गया था? तो ए ऑप्शन है डरबन सम्मेलन में, बी है कानकून में, सी है वार्सा में और डी है दोहा में। तो बी ऑप्शन सही है, ये कानकून सम्मेलन था, इसी में इसका सम्मेलन किया गया था और ये मैक्सिको में 2010 में समिट हुई थी, ठीक है। चलते नेक्स्ट में, इसमें कहा गया क्लोरोफ्लोरोकार्बन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य है यह बताना, या प्रशीतकों के रूप में प्रयोग में लाई जाती है, या ग्रीन हाउस गैस में योगदान नहीं देती है, या समतापमंडल में ओजोन घटाने में उत्तरदायी है, या निचले वायुमंडल में अक्रियशील है। तो ये गलत है कि ग्रीन हाउस गैस का प्रभाव जो है इसे गै मतलब ग्रीन हाउस गैस में इसका योगदान नहीं, नहीं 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 भाई, ये योगदान होता है, कैसे नहीं होता, यही तो मेन होती है सबसे ज़्यादा। तो ये हमारा गलत हो गया, तो बी ऑप्शन इसका सही है, गलत ही पूछा गया है और तीनों ये सही है, ठीक है। चलते नेक्स्ट में, अनुक्रमण मतलब सक्सेशन सबसे निर्णायक भूमिका निभाते हैं किसके, किसमें, तो मृदा के द्वारा या समुदाय के द्वारा, जलवायु द्वारा या फिर जैव अपघटक। तो ये सक्सेशन जो होता है ये सी ऑप्शन इसका सही है, जो जलवायु होता है यही सबसे निर्णायक भूमिका निभाते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में, निम्नलिखित में से किस एक की उपस्थिति के कारण फोटोक्रोमेटिक कांच धूप में स्वतः काला हो जाता है? तो ए ऑप्शन है कोबाल्ट ऑक्साइड, बी है सिलेनियम ऑक्साइड, सी है सिल्वर ब्रोमाइड और डी है क्यूप्रस ऑक्साइड। तो इसका सी ऑप्शन सही है, जो सिल्वर ब्रोमाइड होता है इसी के कारण जो फोटोक्रोमेटिक कांच होता है वो स्वतः धूप में काला हो जाता है, ठीक है। चलते नेक्स्ट में, उत्क्रमण अनुलेखन की क्रिया है, तो आरएनए से आरएनए बनना, बी ऑप्शन है डीएनए से डीएनए बनना, सी है डीएनए से आरएनए बनना, डी है डीएनए से आरएनए से डीएनए बनना। तो इसका डी ऑप्शन सही है, जो आरएनए है इससे डीएनए बनता है तो उसे उत्क्रमण अनुलेखन कहते हैं, और अगर डीएनए से आरएनए बनता है तो इसे अनुलेखन कहते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखिए आप। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर के ने की थी। बी है रक्त समूह ओ में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता है। आर एच फैक्टर सर्वप्रथम अफ्रीका के एक मानव समूह में खोजा गया था? तो मानव समूह ने ये रिसिस बंदर था उसमें खोजा गया था, ठीक है। और ये उसके ब्लड में जो रक्त होता है उसी में एक प्रोटीन होता है, उसी को आर एच फैक्टर कहते हैं। तो इसका ऑप्शन ये हमारा गलत हो गया थर्ड वाला, और एक और दो सही है, तो ए ऑप्शन हमारा सही हो गया इसका। चलते नेक्स्ट पे। टिटनेस टीका गहरी चोट के मामले में व्यक्त किया व्यक्ति को दिया जाता है। तो एक है तो क्या है ये, D A D N A vaccine है, बी रिकम्बिनेंट वेक्टर वैक्सीन है, सी है सब यूनिट वैक्सीन है, या टॉक्साइड वैक्सीन है। तो ये डी ऑप्शन सही है, टॉक्साइड वैक्सीन है। नेक्स्ट, स्वच्छ जल समुदाय में लेंटिक आवास का उदाहरण है। तो तालाब एवं दलदल, झरना एवं नदी, तालाब एवं नदी, उपरोक्त सभी। तो इसका ए ऑप्शन सही है, जो तालाब और दलदल है इसी को जो है लेंटिक आवास कहते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में। भारत में उष्ण कटिबंधीय वर्षावन किन किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? तो पश्चिमी घाट, असम, तमिलनाडु, ये तो तीनों ये सही हैं हमारे, ठीक है, तीनों जगह पाए जाते हैं, तो उपरोक्त सभी डी सही है। इसमें निम्नलिखित में से किस समूह के जीवों को डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्वपूर्ण है? तो ए ऑप्शन है लाइकेन, बी है प्रोटोजोआ, सी है साइनोबैक्टीरिया और डी है डाइटम। तो ये डाइटम होता है, डाइटम समूह के जो जीव होते हैं उनसे पता लगाया जाता है, ठीक है। चलते नेक्स्ट में। ग्रीन ईयर रोग निम्न में से किस एक फसल का प्रमुख रोग है? तो आलू का है, गेहूं का है, मूंगफली का है, बाजरा का है। तो डी ऑप्शन सही है, बाजरा का है, ठीक है। चलते नेक्स्ट, निम्न निम्न पर विचार करें तो फर्स्ट है जीवाणु, कवक, विषाणु। तो इसमें पारितंत्र में खाद्य श्रृंखला के संदर्भ में कौन अपघटक कहलाते हैं, तो ये बताया गया है। तो अपघटक में ये वायरस ये काम नहीं करते हैं, ठीक है, ये कवक और जीवाणु इसमें होते हैं। तो एक और दो इसमें सही हो गया, तो इसका बी ऑप्शन सही है, एक और दो, ठीक है। चलते नेक्स्ट पे। निम्नलिखित वन्यजीव अभयारण्यों में से कौन सा एक सफ़ेद भालू के सफ़ेद भालू के संरक्षण के लिए जाना जाता है? फर्स्ट है जलदापारा, सेकेंड है घटप्रभा, सी है दचीग्राम और डी है मेरीना पार्क। तो इसका सी ऑप्शन सही है, जो दचीग्राम है यही सफ़ेद भालुओं के संरक्षण की बात करता है और यहाँ ये जम्मू कश्मीर में पाया जाता है, मतलब जम्मू कश्मीर में स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट। पहला मिनियस को साधारण रूप में बुलाया जाता है। तो फर्स्ट है बिच्छू के रूप में, मच्छर के रूप में, गोजर के रूप में या सांप के रूप में। तो इसका बी ऑप्शन ए, ए ऑप्शन सही है, बिच्छू। बिच्छू के रूप में पहला मिनियस को बुलाया जाता है क्योंकि ये बिच्छू का साइंटिफिक नेम है। चलते नेक्स्ट। निम्नलिखित पर विचार कीजिए तो जल, ऊर्जा, स्वास्थ्य, कृषि, जैव विविधता, तो साधारणी विकास के अंतर्गत सम्मिलित है ये बताना है। तो ये सारे जल, स्वास्थ्य, जैव विविधता, ऊर्जा और कृषि सारे सम्मिलित हैं, तो, तो ऑप्शन डी सही है, सॉरी। डाउनी विधि का प्रयोग निम्नलिखित में से किस धातु का बड़े पैमाने पर निर्माण किया जाता है? तो किसको बनाने में किया जाता है? ए ऑप्शन सीसा, बी है पारा, सी है सोडियम, डी है टीन। तो सी ऑप्शन सही है, सोडियम का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलते नेक्स्ट में। निम्नलिखित में से कौन एक फलों की खेती से संबंधित है? तो एग्रोनॉमी, पेमोलॉजी, हॉर्टिकल्चर और ओलेरीकल्चर। तो जो पेमोलॉजी होता है ये फलों की खेती के लिए होता है, एग्रोनॉमी कृषि के लिए होता है और हॉर्टिकल्चर उद्यान के लिए होता है, ओलेरीकल्चर सब्जी के लिए होता है, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा इसमें सही है, पेमोलॉजी। चलते हैं next. National institute of nutrition स्थित है नई दिल्ली में, हैदराबाद में, नागपुर में, फरीदाबाद में। तो बी ऑप्शन सही है, ये हैदराबाद में स्थित है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक अपकेंद्री बल के सिद्धांत पर कार्य नहीं करता है? अप मतलब बाहर की लगने वाला, बाहर की तरफ लगने वाला बल, सेंटर से बाहर की तरफ लगने वाला बल, ठीक है। तो इसमें वॉशिंग मशीन है, फिर आपका ड्राई क्लीनर है और दूध से निकाल क्रीम निकालने की मशीन है, फिर वृत्ताकार पथ पर गाड़ी के अंदर की ओर लगने वाला बल, तो ये सही नहीं है इसमें डी ऑप्शन, क्योंकि ये जो अंदर की तरफ लगता है इसे अभिकेंद्रीय बल कहते हैं, ना कि अपकेंद्रीय। और ये ड्राई क्लीनर दूध की क्रीम से निकालने की मशीन जो है और ये तुम्हारा वॉशिंग मशीन है, ये जो है अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करते हैं, मतलब बाहर की तरफ फोर्स लगाते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। मिलन 2021 है, वायु सैन्य अभ्यास है, नौ सैन्य अभ्यास है, हथियारों की प्रदर्शनी, इसमें कोई कोई नहीं, तो बी ऑप्शन सही है, ये नौ सैन्य अभ्यास है, ठीक है, ये इंडिया द्वारा होस्ट किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट। अप्रैल 2020 में ग्लोबल ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया गया उत्तर प्रदेश में, दिल्ली में, जम्मू कश्मीर में, गुजरात में। तो सी ऑप्शन सही है, जम्मू कश्मीर के किया गया, क्योंकि इसका जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख के जो यूनियन टेरिटरी बनाए गए उन्हीं के विकास के लिए कि वहाँ सबसे मतलब वहाँ ज़्यादा लोग इन्वेस्ट करें ताकि वहाँ उसका विकास हो सके, इसीलिए वहाँ समिट की गई थी ये। चलते नेक्स्ट। निम्नलिखित में से किन्हें हाल ही में डैन डेविल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? गीता सेन, अंजुमन अंजुम मोदी, अर्पणा जयशंकर, जोशी वैश्य। तो ए ऑप्शन सही है, गीता सेन को सम्मानित किया गया है। फरवरी 2020 में भारत एवं किस देश के मध्य अजय वॉरियर सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया? Myanmar, United Kingdom, USA, Brazil. तो बी ऑप्शन सही है, ये यूनाइटेड किंगडम के साथ किया गया है। चलते नेक्स्ट। नेक्स्ट में कहा गया कि निम्नलिखित में से किस एक का प्रमुख समस्या पर फोकस करते हुए बिमस्टेक देशों के सम्मेलन का आयोजन हाल ही में नई दिल्ली में किया गया है? तो नशीली दवाओं का ए ऑप्शन, बी है कोरोना से निपटने के लिए प्रभावी नीति, सी है आतंकवाद, डी है उपरोक्त सभी। तो ए ऑप्शन सही है, ये नशीली दवाओं के प्रभाव को जो है उसी पे ये बेस्ड था, क्योंकि बहुत ज़्यादा नशीली दवाओं का जो है प्रभाव बढ़ रहा था, उसी को कम करने के लिए ये फोकस्ड है, ठीक है। चलते नेक्स्ट पे। इंटरनेट पर अलैंगिक असमानता को कम करने हेतु तो हाल ही में किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म द्वारा वी थिंक डिजिटल अभियान की शुरुआत की गई थी? तो ए ऑप्शन है ट्विटर, बी है फेसबुक, सी है टिंडर और डी है इंस्टाग्राम। तो इसका बी ऑप्शन सही है, जो फेसबुक है इसी के द्वारा ये वी थिंक डिजिटल प्रोग्राम चलाया गया था लैंगिक असमानता को कम करने के लिए, ठीक है। चलते नेक्स्ट पे। इसमें कहा गया ई गवर्नेंस के तेईसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो ए ऑप्शन है सिक्किम में, बी शिलांग में, सी मुंबई में, डी हैदराबाद में। तो इसका सी ऑप्शन सही है, मुंबई में इसका आयोजन किया गया, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में भारत को पराजित करके आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट कप क्रिकेट विश्व कप जीत लिया है? तो ऑप्शन ए है ऑस्ट्रेलिया, बी है इंग्लैंड, सी है बांग्लादेश, डी है केन्या। तो इसका सी ऑप्शन सही है, जो बांग्लादेश है इसी ने जो इंडिया को हराकर जीता है, तीन विकेट से जो है जीता है बांग्लादेश। चलते नेक्स्ट। पूर्वोत्तर के किस राज्य द्वारा पर्यटन को बढ़ावा देने तथा पक्षियों के संरक्षण हेतु हाल ही में हॉर्नबिल उत्सव का आयोजन किया गया? तो ए ऑप्शन है मेघालय, बी है त्रिपुरा, सी है मणिपुर, डी है अरुणाचल प्रदेश। तो इसका बी ऑप्शन सही है, ये त्रिपुरा ने किया है। चलते नेक्स्ट में। हाल ही में जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ए ऑप्शन छब्बीसवां, बी चालीसवां, सी चौवालीसवां, डी छप्पनवां। तो बी ऑप्शन सही है, चालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। और ये जो है ग्लोबल इनोवेशन जो ग्लोबल इनोवेशन ग्लोबल इनोवेशन सेंटर जो होता है वो जारी करता है, ठीक है। तो यूएस इसमें दो जारी करते हैं, US chamber of of commerce and global innovation policy centre, दोनों जारी करते हैं इसको। चलते हैं नेक्स्ट में। समुद्री सहयोग को बढ़ावा देने हेतु चौथे पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो भुवनेश्वर में, मैंगलोर में, विशाखापत्तनम में, चेन्नई में। तो इसका डी ऑप्शन सही है, ये जो समुद्री सहयोग को बढ़ावा देने के लिए चौथा पूर्वी एशिया सम्मेलन था चेन्नई में किया गया था, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। समुद्री तटों के आस पास निर्माण कार्य को विनियमित मतलब रेगुलेट करने के लिए पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने हाल ही में कितने समुद्र तटों का चयन किया है? तो ऑप्शन ए दस, बारह, तेरह, चौदह। तो सी ऑप्शन सही है, तेरह तटों का चयन किया गया है, वहाँ डेवलपमेंट नहीं किया जाएगा। हाल ही में लखनऊ में आयोजित तेईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का मुख्य विषय क्या था? तो ए ऑप्शन है fit youth fit India, B है एक भारत श्रेष्ठ भारत, सी है संकल्प से सिद्धि, डी है न्यू इंडिया। तो इसका ए ऑप्शन सही है, जो फिट यूथ फिट इंडिया है, इसी यही इसका थीम था तेईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का। अच्छा, चलते नेक्स्ट में। जनवरी 2020 में किसान विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में, बेंगलुरु में, पुणे में, अहमदाबाद में। तो इसका बी ऑप्शन सही है, जो बेंगलुरु में इसका आयोजन किया गया है, ठीक है। चलते नेक्स्ट। किशोर बच्चों की मानसिक और शारीरिक समस्याओं के निदान हेतु तो हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा उमंग हेल्पलाइन एवं परामर्श केंद्र का शुभारंभ किया गया है? तो ए ऑप्शन है मध्य प्रदेश, बी है उड़ीसा, सी है महाराष्ट्र और डी है गुजरात। तो इसका ए ऑप्शन सही है, ये उमंग हेल्पलाइन जो है ये मध्य प्रदेश द्वारा शुरू किया गया है, किशोर बच्चों की मानसिक और शारीरिक समस्याओं के निदान हेतु, ठीक है। तो हमने यहाँ 150 क्वेश्चन हमने अपने पूरे कर लिए हैं और आप लोग अपना स्कोर ज़रूर बताएं कि आपने कितना स्कोर किया है उसे कमेंट बॉक्स में, ताकि हमको भी पता चले कि आप लोग सीरियस हैं और पढ़ रहे हैं, क्योंकि मैं भी मेहनत कर रहा हूं। तो आप लोग जब थोड़ा सा मतलब स्कोर लिखें लिखते हैं तो हम मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है कि हाँ चलो पढ़ाई हो रही है, आप लोग भी थोड़ा फोकस दे रहे हैं, मैं भी दे रहा हूँ, तो इससे मोटिवेशन मिलता है। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, ताकि जैसे आपको फ़ायदा हो रहा है आपके दोस्तों का भी थोड़ा सा फ़ायदा हो जाए, ठीक है। और आप पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मस्त रहिए और अपने स्वास्थ्य का बिल्कुल ध्यान रखिए, क्योंकि कोरोना वायरस तो चल ही रहा है, सरकार ने तो अपने हाथ उठा ही दिए हैं, तो अपने आप ही उसका बचाव करना है, तो इम्यूनिटी पे ज़्यादा फोकस कीजिए। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।